झारखंड बजट सत्र का आज तीसरा दिन रहा। चंपई सोरेन सरकार ने सदन में वित्तीय वर्ष 2024-25 का बजट पेश किया। वित्त मंत्री उमेश्वर उरांव अटैची लेकर विधानसभा पहुंचे। आपको बता दें कि वित्त मंत्री उरांव का ये पांचवा बजट था और ये चंपई सोरेन सरकार का पहला और गठबंधन सरकार का आखिरी बजट है। बिहार के औरंगाबाद में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2 मार्च को जनसभा को संबोधित करेंगे। इसके लिए तैयारियां जोर शोर से चल रही हैं। आपको बता दें कि लगभग 9 साल बाद पीएम मोदी औरंगाबाद के दौरे पर आएंगे। इससे पहले प्रधानमंत्री 2015 में विधानसभा चुनाव के दौरान बियाडा कैंपस के पास स्थित सीआरपीएफ कैंपस की जमीन पर आए थे। बहरहाल 2 मार्च को मोदी की सभा में 3 लाख लोगों के आने का अनुमान है। अपनी जन विश्वास यात्रा के तहत बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि लोगों से आशीर्वाद देने की अपील की। भोजपुर में आरजेडी विधायक किरण देवी के यहां चल रही ईडी की रेड पर तेजस्वी यादव ने कहा कि क्या फर्क पड़ रहा है जब भी ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स काम कर रही हैं विपक्षी नेताओं के यहां, तो आप समझ जाइए कि बीजेपी के लोग घबराए हुए हैं और आप जो कर रहे हैं वो अच्छा काम कर रहे हैं। तेजस्वी यादव के काफिले की गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया और यह हादसा पूर्णिया के मुफस्सिल थाने के बिलौरी के पास हुआ। आपको बता दें कि तेजस्वी यादव के काफिले में शामिल एक स्काउट गाड़ी और सिविलियन कार के बीच भीषण टक्कर हो गई। इस हादसे में एस्कॉर्ट गाड़ी के ड्राइवर की मौत हो गई, जबकि छह पुलिसकर्मी घायल हैं। वहीं दूसरी कार में सवार चार सिविलियन भी घायल हैं। सभी का इलाज जारी है। संदेश विधायक किरण देवी पूर्व विधायक अरुण यादव के घर पर मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी टीम की छापेमारी हुई। अरुण यादव के तीन ठिकानों पर रेड हुई है। आपको बता दें कि पहले भी छापेमारी अरुण यादव के आवास पर हुई है। संदेश विधायक किरण देवी पूर्व विधायक अरुण यादव को अक्सर तेजस्वी यादव के साथ जनविश्वास यात्रा के दौरान देखा गया है। तेजस्वी यादव संबोधन कर रहे हैं तो देख सकते हैं कि तस्वीर में बगल में अरुण यादव खड़े हैं। दरभंगा में लोकसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहा है वैसे वैसे राजनीतिक दल के प्रमुख का दौरे का सिलसिला चालू होता जा रहा है। इसी कड़ी में 28 फरवरी को बीजेपी के स्टार प्रचारक और देश के रक्षा मंत्री Rajnath Singh प्रचार की शुरुआत करने के लिए दरभंगा आने वाले हैं। इस दौरान यहां जनसभा को संबोधित करेंगे। बीजेपी लोकसभा कोर कमेटी और प्रबंधन समिति की बैठक में शामिल होने के लिए भारत सरकार के पूर्व केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी अररिया पहुंचे। बीजेपी जिला कार्यालय में आयोजित इस महत्वपूर्ण बैठक में जिले के सभी प्रमुख भाजपा कार्यकर्ता मौजूद थे। पूर्व केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने मीडिया को संबोधित करते हुए कहा कि कांग्रेस के जो अभी भी कुछ नेता हैं वो वेंटिलेटर पर हैं, लेकिन उनका अहंकार एक्सीलेटर पर है। अब उनका अभ्यास शुरू हो गया है कि हार का ठीकरा ईवीएम पर कैसे फोड़ें और इल्जाम लगाएंगे कि ईवीएम के कारण ही हार हुई है।